आप सबने पढ़ा स्कार्ट कर दिये हमारा यूनिट 3 कंप्लीट हो गया है आज हम पढ़ेंगे यूनिट 4 यूनिट 4 में हम पढ़ेंगे आप बताओ आज मैं हमने किया क्या बना कि रखा है यह है आज हमारे चेप्टर का नेम है क्लोउस क्या है इसमेंमेट्ट फोगें यह यह चैंड इए इस सब्लके के बारे हैं से पढ़ेंगे की कैसे बनती है मनब cloths कैसे बनते हैं और ही कैसे बनती है ठीकेट Like food and water cloths are also our basic need Food and water cloths यह सब हमारे यह आउशक है We wear cloths to cover our body जो cloths होते हैं वो हमारी body को cover करते हैं means डखते हैं They protect us from eat cold, rand dust and dirt यह हम सब को protect करते हैं कि इनकी चीज़ों से करते हैं It से, गर्मी से cold means, थंड से rain means, बारिस से dust and dirt, धूर और मिट्टी, तो जो कपड़े होते हैं वो हमारे को It से, cold से, rain से dust से and dirt से protect करते हैं They make us look smart and attractive and close हम को क्या बनाते हैं? smart बनाते हैं और attractive बनाते हैं क्लोस को पहने के बाद में तो इसमार लगते हैं ना? अच्छे अच्छे कपड़े पहनते हैं तो neat and clean We wear different clothes in different season हम अलग-अलग season में अलग-अलग clothes पहनते हैं It is very hot in summer Summer में बहुत जग़धा गर्मी होती वच्छों आप सबको पता है भी कौन सा season चल रहा है Summer चल रहा है ना? सबको बता है कितनी गर्मी हो लिए So we wear cotton clothes इसलिए हम कौन से कपड़े पहनते हैं? Cotton clothes कौन से पहनते हैं? Cotton clothes They are very light वो बहुत हलके होते हैं एक्दम They keep us cool और उनको ठंडा रखते हैं तो cotton clothes हम क्यों पहनते हैं? क्योंकि वो बहुत light होते हैं और बहुत cool होते हैं We get coolant from the cotton plants अब आप सोचोगे मैं में इतना सारा तो हमको बता दिया पर अब ये cotton कहां से आते हैं? Cotton तो ये इसके वारे में हम आज यही पढ़ने जाने हैं कि हमको We get cotton from cotton plants हमको cotton कहां से मिलती है? Cotton plants से तब ये किस तरह से बनता है? इसका मैं पुरा आपको डिटेल में बताने जारी हूँ सबसे पहले cotton plants से ये इसमें बोल्स है जो ये cotton balls है फिर इसका cotton balls इसे thread बनता है अनमिस दागा बनता है इसके बाद में इनको बुना चलता है और फिर कपड़े तयार होते है फिर इन ड्रेस को पहने के बाद में हम एकदम स्मार्ट दिखाई देते हैं ठीक है? तो आज मैं मैंने क्या पढ़ाया? किसके बाद मैं पढ़ाया? cotton balls के बादे में एक बाद में बता देते हूं जिसकर हम को खाने की पीने की और खावा की जरूरत होती है उसी तरह हम को close के भी बहुत जरूरत होती है close अलग-अलग types के पहने जाते है अलग-अलग weather के रोसा जैसे 3 weather होते हैं summer, rainy, winter तो इन में सबसे पहले summer season जो जिसके बारे में पढ़ा रही हूं अभी summer चल रहा है बहुत गर्मी की दिन है तो इसके इंदर आमको क्या करना पढ़ता है cotton close हम क्यों पहनते है क्योंकि वह बहुत लाइट होते है और हमारी body को cool रखते है अब आपने बता है cotton close किस रह से बनते है क्लोस किस रह से बनते है तो इस रह से सबसे पहले cotton plant होता है इसके आदमे cotton bowl यह है cotton bowl से thread बनता है thread से close बनाए जाते है और उसके बाद हमको पहनते है smart नजर रखते है और हमको वह eat and hold and hand-hand se protect करते है आप सबको यह lesson अभी नियां तक पढ़ाया तो समझ में आगया हुआ अब हम next class में मिलते हैं Bye